हेलो दोस्तों, आपको आपके अपने YouTube channel all about exam में फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं UP B.ED एग्ज़ाम और उसके आगे के प्रोसेस, जो आपका रिजल्ट है या फिर आपका आंसर की है या फिर आपके एडमिशन के प्रोसेस, काउंसलिंग के प्रोसेस, इन तमाम मुद्दों पे आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। चूँकि आप सब जानते हैं कि आपका जो UP B.ED 2020 का एग्ज़ाम है वो कंडक्ट हो चुका है। अब ये एग्ज़ाम सक्सेसफुली कंडक्ट हुआ है या फिर यहाँ पे कैसे भी संपन्न हो चुका है, यहाँ पे कहा जा सकता है। अब बात है आपके जो आगे के आंसर की है या फिर आपके रिजल्ट के डेट है उसके बारे में। तो आज हम लोग इस वीडियो में पूरी तरह से इसी पे चर्चा करने वाले हैं। तो आइए फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखते हैं जो कई सवाल यहाँ पे ऐसे हैं जो छात्रों की तरफ से यहाँ पे आ रहे हैं। कई यहाँ पे छात्र लगातार कमेंट करके अपने बातों को रख रहे हैं, क्योंकि अभी देखें तो अभी लगभग इस साढ़े चार लाख कैंडिडेट यहाँ पे इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करने वाले थे, लेकिन कई कारणों से, चाहे वो एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो हो पाने के कारण या फिर यहाँ पे अदर स्टेट में होने के कारण या फिर दूर दराज होने के कारण या फिर ट्रेवल अच्छे तरह से ट्रेवलिंग की व्यवस्था नहीं होने के कारण कई सारे छात्र इस एग्ज़ाम को कंडक्ट नहीं, एग्ज़ाम को दे नहीं पाए हैं, इस एग्ज़ाम में अटेंड नहीं कर पाए हैं। तमाम तरह से यहाँ पे मैसेज आ रहे हैं। साथ ही दूसरा यहाँ पे कि आप देखें तो लगभग 80% कहा जा रहा है कि प्रेजेंटी था इस एग्ज़ाम में। और दूसरी बात कि कितनी सोशल डिस्टेंसिंग और क्या रूल फॉलो हुआ है, क्या थर्मल स्क्रीनिंग कितना हुआ है, ये सब आप जानते हैं, ये छुपा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पे जो इस बार एग्ज़ाम हुआ है, कई जगह से खतरनाक और कई जगह से दर्दनाक यहाँ पे खबर आ रही है। यहाँ पे एक जगह से आपको मैं बता रहा हूँ अभी कि एक सेंटर है, एग्ज़ाम सेंटर रामपुर में, जहाँ यूपी के रामपुर में, यहाँ के कॉलेज का नाम है महिला स्नातकोत्तर महाविद्यालय। वहाँ से एक छात्रा फर्जीवाड़ा छात्रा पक, छात्र जो है वो पकड़ा गया है, छात्र मेल छात्र है वो वहाँ से पकड़ा गया है, वो दूसरे का एग्ज़ाम देते यहाँ पे पकड़ा गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके एग्ज़ाम सेंटर्स का वो है तो आप लोग देखे होंगे वहाँ से एक फर्जीवाड़ा छात्र पकड़ा गया है। वहीं पे दूसरी खबर आ रही है कि एक ऐसे छात्रा थी जो एग्ज़ाम सेंटर में ही बेहोश हो गई थी, वहाँ पे डॉक्टर की व्यवस्था नहीं थी। तो तमाम तरह की यहाँ पे बातें अभी आ रही है। लेकिन वहीं पे बात करें तो आज यानी कि मंडे यानी कि आज सोमवार है, जानते हैं, और आज सबसे बड़ी यहाँ पे यूपी की गवर्नमेंट है उसने एक डिसीजन लिया है। और यूपी के जो उप मुख्यमंत्री है दिनेश शर्मा, जिन्हें आप जानते हैं, उनकी एक मीटिंग हाई जो वहाँ पे सीनियर ऑफिसर्स है, हाई ऑफिसर्स की मीटिंग यहाँ पे आज कंडक्ट कराई जा रही है, वो भी सर्किट हाउस में, यूपी के सर्किट हाउस में। और इन तमाम बातों और मुद्दों पे यहाँ पे पॉइंट रखा गया है, क्योंकि लगातार यहाँ पे छात्र और छात्र के जो पेरेंट्स हैं वो कंप्लेन कर रहे हैं यहाँ पे गवर्नमेंट को कि इस एग्ज़ाम को कंडक्ट नहीं कराया जाना चाहिए था, क्योंकि ना ही कहीं पे सोशल डिस्टेंसिंग का रूल फॉलो हुआ, ना ही कहीं पे अच्छी से थर्मल स्क्रीनिंग हुआ, और फ़ोटो जो आप देख सकते हैं सोशल मीडिया पे जो वायरल हो रहे हैं, वहाँ पे कई तरह से देख सकते हैं खौफनाक दिख रहा है और इसी के आधार पे मांग किया जा रहा है कि अन्य जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उसे कैंसिल किया जाए। और बात रही आपकी जो यहाँ पे आपके आंसर की की बात है या फिर रिजल्ट की बात है, तो आपके आंसर की 15 और 16 को रिलीज़ किए जाएंगे, 15 या फिर 16 को रिलीज कर दिए जाएंगे। वहीं पे आपके रिजल्ट डेट की बात करें तो रिजल्ट आपका इस मंथ के एंड तक आपका रिजल्ट पब्लिश कर दिया जाएगा, यानी इस मंथ के लास्ट वीक में आपका रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा। और आपके रिजल्ट पब्लिश होने के सातवें दिन या आठवें दिन आपका काउंसलिंग के प्रोसेस और आपके जो सभी प्रोसेस हैं वो स्टार्ट कर दिए जाएंगे। यहाँ पे पहले ही यूपी ने, यूपी की जो यहाँ पे गवर्नमेंट है और साथ ही जो लखनऊ यूनिवर्सिटी है उसने यहाँ पे एक अनुमानित डेट बता दिया है। तो फ्रेंड्स, आपको सबसे ज़रूरी क्या है अभी आपको ये समझना होगा। आप प्रिपरेशन तो कर रहे हैं, आप एग्ज़ाम भी दे दिए हैं और आपको बहुत कम समय आगे मिलने वाले हैं, चाहे वो काउंसलिंग के प्रोसेस हो या फिर रिजल्ट या फिर आपके एडमिशन के प्रोसेस हो और आपके नए सेशन की। क्योंकि बहुत सारे छात्र के मन में डाउट है कि नया सेशन कब होगा, तो मैं उनको बता दूं अभी ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं कि नया सेशन कब से होगा। लेकिन जो यूजीसी गाइडलाइंस आया था जिसमें बताया गया था एमएचआरडी मिनिस्ट्री की तरफ से कि जो रमेश पोखरियाल निशंक जी, उन्होंने सीधे तौर पर कहा था कि जो नया सेशन है किसी भी यूनिवर्सिटी का उसको स्टार्ट कर दिया जाए नवंबर तक। तो नवंबर में आपका सेशन संभवतः स्टार्ट हो सकता है, जिसके लिए अभी एक से डेढ़ मंथ के अंतर्गत सभी प्रोसेस को कंप्लीट करना होगा। तो आपके पास टाइम बहुत कम है। आपके रिजल्ट आने के बाद, आपके मेरिट बनने के बाद आपका सभी चीज़ यहाँ पे तुरंत होने लगेगा। तो फ्रेंड्स, जो भी यहाँ पे आपको लगता है कि आपने अच्छा अटैम्प्ट किया है, क्योंकि अभी देखें तो इस बार क्वेश्चंस भी टफ थे। अभी बहुत सारे छात्रों का कंप्लेन आ रहा है कि सर जो यहाँ पे जीके था जिसमें करंट अफेयर थे, उस पार्ट में कोई भी यहाँ पे इस कोरोना काल के क्वेश्चंस को पूछा नहीं गया, क्योंकि यहाँ पे दावा ये किया जा रहा है छात्रों की तरफ से कि जो एग्ज़ाम के क्वेश्चंस तैयार किए गए थे वो पहले जो तैयार किए गए थे उसी क्वेश्चंस को यहाँ पूछ दिया गया है, उसमें कोई सुधार नहीं किया, कोई चेंज नहीं किया गया है। अर्थात जो पहले क्वेश्चंस थे वही इस कोरोना काल का कोई भी क्वेश्चन नहीं था। तो फ्रेंड्स, इस आधार पे मेरिट आपका कम नंबर पर ही बनेगा, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आपको जिसको लग रहा है कि थोड़ा सा उसे पॉजिटिव आ रहा है कि हाँ मेरा एग्ज़ाम हो, रिजल्ट हो सकता है, बिल्कुल वो तैयार है, क्योंकि इस बार एग्ज़ाम देख रहे हैं बहुत सारे छात्रों का एग्ज़ाम छूटा हुआ है, तो आप लोग के चांसेस अधिक बनते हैं। तो आप लोग अभी से ही अपने डॉक्यूमेंट्स और जो भी आपको यहाँ पे जो काउंसलिंग के प्रोसेस है उसको जानने का प्रयास कीजिए और उसे यहाँ पे कलेक्ट करने का काम कीजिए। जो भी डॉक्यूमेंट अगर आपके पास नहीं है उस डॉक्यूमेंट को बनवाने का काम कीजिए। और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने, ये वीडियो आपको ऐसे ही लंबा हो जाएगा इसीलिए मैं इस वीडियो में नहीं कवर कर पा रहा हूँ, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में आपको सारे डिटेल्स के साथ बताऊँगा कि आपके कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, कितने फ़ी, एडमिशन फ़ी चाहिए, काउंसलिंग प्रोसेस कैसे होगा, काउंसलिंग में आपको कोई गलती नहीं हो इसके लिए आपको क्या करना होगा, साथ ही कितने आपको डॉक्यूमेंट के अंतर्गत कौन से डॉक्यूमेंट और यहाँ पे क्या क्वालिफिकेशन के अंतर्गत आपको जो फोटो हो गया, कौन से डॉक्यूमेंट है, कौन से सर्टिफिकेट है, और तमाम बातों को हम लोग उस वीडियो में देखेंगे। और आपको काउंसलिंग कैसे करना होगा, इन तमाम बातों को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा शेयर कीजिए। और आप सबों को मेरे तरफ से कंग्रेचुलेसन, आपके जो बेस्ट विशेष हो पूरे हो और आपके जो रिजल्ट है आपके अपने तरफ से पॉजिटिव आए। तो thank you friends.